खुटाफ अना अलाके में के पिक अप लटने से तकरीबन 15 लोग घायल हो गए हैं जिनने कोटा की सामुदाइक स्वास्त केंद्र में भर्ती कराया गया है तो वहीं दो गंफिर लोगों को विलाजपुर जिलास्पताल रेफर किया गया है बता दें पेक अप वाहन से ये सभी लोग मुंगेली, जिला, लोर्मी, ब्लोग, सेम्रा, पारा और रेवली के गाउं के थे और ये लोग दशगात्र के कारिकर में कोटा, जनपत के ग्रामपांच चाहत खुरदूर जा रहे थे जैसे ही वहाँ रेल्वे फाटा के पास पहुंशा और वहाँ तेज रफ्तार होने से पलट गया जिसे से तकरिवन पंद्र लोग खायल हुए है मैं सेम्रा पारा से खुरदूर जा रहे थे और फाटाग के फाटाग से मतलब लोग बाहर हो गय थे उधार खुरदूर जाने वाले रास्ता में अब उच अचानाग वाई तीम लोग का गारी फुलाट गया अब आरा पाराल खुरदूर जात रहें दस गात्रमा अब गाड़ी अचलात रहे से चलाईया अब हमन बैठे रहे हैं अब कैसी चलाई से अगदम रफ्तार साइट की रही सवाए अगमोण मजीशना तर पलड़ गी से रेलवे फाटक से आगे डायवर के लापरवाही से अचानक पिक अप पलड़ गई जिसमें खुल महिला पुरूस 15 लोगों को चोटे आई है जो हास्पिटल में लाकर भर्ति कराया गया है इलाज चल रहा है जिसके जहां चल रही है आगे विवेचना कर अगरिम कारवाही की जए